Welcome to my channel. और आज हम numericals on length of projection को सोल्व करेंगे। सबसे पहले तो लास्ट पार्ट में हम इसी न्यूमेरिकल की बात कर रहे थे और याद हो तो वहां पर हमने दो कंडीशनों की बात की थी, मतलब दो पॉइंट समझने, यहाँ पर दो बातें समझनी हमने, ठीक है ना। सॉल्यूशन किस तरीके से, जैसे हमने लास्ट पार्ट में क्या कहा था कि सबसे पहला दो पॉइंट में से सबसे पहले तो पहला पॉइंट था न्यूमेरिकल से रिलेट, ठीक है ना। न्यूमेरिकल से रिलेटेड किस तरीके से कि किसी लाइन के जब डायरेक्शन रेशो जितने दिए हों, काम की चीज है, जितने डायरेक्शन रेशो दिए हों उतने ही डायरेक्शन कोसाइन आएंगे, जितने डायरेक्शन रेशो गिवन होंगे, ठीक है ना, डायरेक्शन रेशो गिवन होंगे, ठीक है, जितने भी होंगे वो डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन हमने पढ़ना three dimensional geometry को, three dimensional geometry को पढ़ना, इस वजह से तीन दिए होंगे, सीधी सी बात है, ठीक है ना। तो जितने डायरेक्शन रेशो गिवन होंगे उतने ही डायरेक्शन कोसाइन आएंगे, ये बातें हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन लास्ट पार्ट में हमने क्या कहा था कि एक ऐसा न्यूमेरिकल सोच लो जब डायरेक्शन रेशो 6 2 3 की बजाय सिर्फ 6 हो, ऐसा न्यूमेरिकल हो सकता है, ठीक है ना। ये जरूरी थोड़ी है कि सिर्फ यही न्यूमेरिकल हो कि मतलब तीन ही डायरेक्शन रेशो दिए हो, वो डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो सॉल्यूशन किस तरह, अब इस न्यूमेरिकल को सोल्व कर लेते हैं। एक तो इसको मैथमेटिकली मतलब फॉर्मूले को अकॉर्डिंग, ठीक है ना, कि मान लो कि सबसे पहले डायरेक्शन रेशो 6 है, मतलब दो तरीके, और लास्ट पार्ट में हमने इन दो तरीकों की बात की थी, मतलब जो दो फॉर्मूले लिखे थे उन्हीं का अप्लाई कर लो, ठीक है ना। एक बार तो सिर्फ डायरेक्शन रेशो 6 लेके चलो, एक बार मान लो कि किसी ने 6 0 0 लिख दिए डायरेक्शन रेशो, फिर क्या होगा। अब ये बातें पहले तुम फॉर्मूले के अकॉर्डिंग मतलब आंसर चेक कर लेते हैं, फिर इस कंसेप्ट को भी सीख लेंगे कि ये मतलब दो चीजें सेम होंगी या फिर नहीं होंगी। अगर सॉल्यूशन की बात करें किस तरीके से, लेकिन ये सॉल्यूशन जो अब निकालेंगे ये न्यूमेरिकल ये नहीं होगा, मतलब सिर्फ एक ऐसा न्यूमेरिकल, मतलब ये 6 2 3 नहीं होंगे डायरेक्शन रेशो, सिर्फ 6 लेके चल रहे हैं। तो अगर याद हो दो फॉर्मूले थे, कौन कौन से, एक तो था कि C dash D dash A B cos theta, सही बात है, बस ये पता होना चाहिए कि ये सी डैश डी डैश कहां पर होते हैं, ए बी क्या होता है, ए बी मतलब कोई भी दो पॉइंट, ठीक है ना, जिसकी ज्योमेट्री कुछ इस तरीके से बनती थी, ठीक है ना, कुछ इस तरीके, इन पॉइंटों का नाम था सी डैश डी डैश, किसी लाइन पर C dash D dash C D line पर, मतलब प्रोजेक्शन ऑफ लाइन सेगमेंट का ऑन ए लाइन था यहाँ पर, सही बात है, ठीक है ना। एक तो ये फॉर्मूला था, ठीक है। अब जैसे लास्ट पार्ट में हमने पी और क्यू नाम दिए थे इन दो पॉइंट, तो इसे ए और बी मान लो, तो ए और बी, पी और क्यू मानोगे, यहाँ पर जो फॉर्मूला है पी क्यू हो जाएगा, वो डिपेंड रखता करता, ठीक है ना। तो अब क्या है, एक दो तरीके हैं, दो तरीके नहीं है इस न्यूमेरिकल को सोल्व करने की, ठीक है। अगर मान लो कि दो फॉर्मूले में अंतर क्या आएगा या फिर सेम होंगे, अब पहले तो इसको न्यूमेरिकली सोल्व कर लो, ए से बी, अब दो डिस्टेंस है लेकिन दो दो पॉइंट दिए हमें तो P और Q है, जैसे यहाँ पर P और Q दिए हुए हैं, वो चॉइस है, मतलब P और Q हमने माने हैं, ठीक है ना। दो पॉइंटों के बीच का डिस्टेंस निकालना है, इसका तो ये मतलब हुआ ना, ये क्या था, डिस्टेंस बिटवीन 2 पॉइंट्स। अब वो गिवन हो सकता है, निकालना पड़ सकता है। दो पॉइंटों के बीच का डिस्टेंस हमें निकालना आता है किस तरीके से, डिस्टेंस फॉर्मूला। अब distance formula direct use result use करेंगे, ठीक है ना। और मतलब जिसको इसका प्रूफ चेक करना है वो चेक कर सकता है डिस्टेंस बिटवीन 2 पॉइंट्स। और वैसे हमें भी पता होना चाहिए डिस्टेंस है जो वो कभी नेगेटिव नहीं होता, लेकिन इस बात का मतलब जीरो और पॉजिटिव। और एक और बात, डिस्टेंस कभी जीरो भी नहीं होता, ये बातें हमें पता होनी चाहिए, ठीक है ना। और दो पॉइंटों के बीच में डिस्टेंस निकलता है, बेसिक बातें बार बार यूज हुई है, ठीक है। तो ए से बी या फिर कहो कि पी से क्यू, तो डिस्टेंस निकाल लो। क्या था फॉर्मूला, स्क्वायर रूट के अंदर, ठीक है ना, एक्स वाले एक्स वाले दोनों को माइनस कर दो, एक्स वाले एक्स वाले दोनों को माइनस कर दो, या तो -1 में से -2 माइनस इस तरीके से इसमें से ये माइनस कर दिया, या फिर 2 में से -1 कर दो, ठीक है ना, बात बराबर रहेगी, ऑन है होल स्क्वायर। मतलब जैसे या तो 2 में से -1 माइनस कर दो, कुछ इस तरीके उसका कर दो होल स्क्वायर। यहाँ पर क्या हो जाएगा, 2 + 1 3 का होल स्क्वायर 9, यहाँ पर भी तो वही रिजल्ट है, वो चॉइस थी। ये बात भी हमने सीखी थी, कहाँ पर डिस्टेंस बिटवीन 2 पॉइंट्स, बीच में प्लस का साइन आएगा, ठीक है। फिर y वाले आपस में माइनस कर दो, 5 - 0 या फिर 0 - 5 लिखो, वो चॉइस रहेगी, प्लस का साइन। फिर z वाले 1 - 3 लिखो या फिर 3 - 1 लिखो, कुछ इस तरीके से। और सारा ही टर्म है स्क्वायर रूट के अंदर किसके बराबर आए, लेकिन ये तो सिर्फ ए से बी की वैल्यू है, सही बात है। इंटू में यहाँ पर कोस थीटा भी लिखा होगा, ये बातें हमें पता नहीं, फॉर्मूला है, बस फॉर्मूला पुट कर रहे हैं और कुछ नहीं यहाँ पर, ठीक है। तो -1 -2 -3 का होल स्क्वायर प्लस का 9, स्क्वायर रूट के अंदर 9 प्लस का साइन, 5 का स्क्वायर 25 प्लस का साइन, 1 कैलकुलेशन 1 - 3 -2 का होल स्क्वायर प्लस का 4, इंटू में अब कोस थीटा होता है क्या, कोस थीटा क्या था, कोस थीटा अगर याद हो, कोस थीटा नाम होता है डायरेक्शन कोसाइन, ठीक है ना। लेकिन डायरेक्शन कोसाइन हम नॉर्मली ये रिप्रेजेंट करते हैं कौन से, cos alpha, cos beta, cos gamma. अब इसके नाम में ही कोसाइन था, कोसाइन का मतलब कोस यूज होगा ट्रिग्नोमेट्री का, वही तो लिख रहे हैं तीनों के साथ। और ये अल्फा बीटा गामा के थी, ये डायरेक्शन एंगल थी, बार बार टर्म यूज हो रही है, ठीक है ना। अब ये तो है थ्री डायमेंशनल के काम की चीज है, ये डायरेक्शन कोसाइन तो है, ये थ्री डायमेंशनल के होते हैं, लेकिन यहाँ पर वन डायमेंशन हो जाएगा। इस 6 का तो ये मतलब हुआ, मतलब इस जब डायरेक्शन रेशो सिर्फ 6 हो तो, ठीक है। अब डायरेक्शन रेशो दिया हुआ है 6, और डायरेक्शन रेशो से हमें चाहिए थे डायरेक्शन कोसाइन, हमें तो यहाँ पर डायरेक्शन कोसाइन चाहिए, कोस थीटा लिखना चाहते हैं फिर इंटू में डायरेक्शन कोसाइन लिख लो, वो चॉइस रहेगी, ठीक है। तो डायरेक्शन कोसाइन निकालने कहाँ से, डायरेक्शन रेशो से।
ठीक है ना, तो नीचे मैग्नीट्यूड, ये फॉर्मूला बार बार यूज हुआ है, ठीक है। तो डायरेक्शन कोसाइन निकाल लो तो क्या आ जाएगा, ऊपर डायरेक्शन रेशो जितने होंगे, यहाँ पर पहले केस में सिर्फ 6 है, मतलब एक ही है, तो डायरेक्शन रेशो ऊपर 6 और नीचे मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड निकालते कैसे हो, जैसे स्क्वायर रूट के अंदर क्या करना है, इसी का स्क्वायर। मैग्नीट्यूड निकालने का तरीका होता है क्या, ये बात भी तो मैं बताऊं। मैग्नीट्यूड निकालने का तरीका पता है क्या है, स्क्वायर मैग्नीट्यूड का दूसरा नाम डिस्टेंस ही होता है, और डिस्टेंस के लिए 2 पॉइंट चाहिए, लेकिन ये 6 है। डायरेक्शन रेशो डेफिनेशन क्या कही थी हमने कि कोई नंबर है या फिर कोई डिस्टेंस है, सही बात है। चलो इस केस में सिर्फ पॉजिटिव साइड है, ठीक है, लेकिन डिस्टेंस होता कहां से है, हमें कैसे पता कि ये 6 ही है, ओरिजिन से है, और दूसरा पॉइंट ओरिजिन हो जाएगा। और ओरिजिन वन डायमेंशन के केस में सिर्फ इस तरीके का होगा, इस तरीके का ओरिजिन होगा वन डायमेंशन के केस में। जैसे थ्री डायमेंशन का ओरिजिन क्या होता है 0, 0, 0, लेकिन वन डायमेंशन के अंदर सिर्फ एक जीरो आएगी, ये तो जीरो नंबर का काम करेगी, और ये पहली जीरो नहीं पढ़ोगे, ये पॉइंट है ओ, ओरिजिन को ओ से रिप्रेजेंट करते हैं हम जनरली, इस वजह से। तो ये इस तरीके से भी लिख लो, ठीक है ना, पता होना चाहिए यहाँ पर कि ये 0 0 क्या लिख दिया, पहला पॉइंट है मतलब ओ पॉइंट है, और साथ में जीरो का मतलब क्या, मतलब ओरिजिन है, सीधी सी बात है, ठीक है। तो क्या करना, मैग्नीट्यूड निकालने का तरीका 6 माइनस 0 का होल स्क्वायर, सही बात है। अब वन डायमेंशन में तो एक ही होगा, एक ही डिस्टेंस होगा, इस वजह से सिर्फ एक टर्म आई। यहां पर 3 क्यों आई थी स्क्वायर रूट के अंदर, यहां पर 3 क्यों आई, क्योंकि 3 डिस्टेंस थे, सही बात है, 3 डिस्टेंस थे, ये रहे 3 डिस्टेंस है, इस वजह से आई थी। तो यहां पर सिर्फ इतना आएगा, तो मतलब 6 और नीचे क्या हो जाएगा 6 माइनस 0 का होल स्क्वायर, मतलब ये 6 और का होल स्क्वायर इससे कट कैंसिल हो जाएगा, कैलकुलेशन है, तो 1 आ जाएगा, ठीक है ना। तो मतलब इस डायरेक्शन कोसाइन आया 1, कैलकुलेशन है, कहने का ये मतलब है। तो कितना आंसर आया इसका, स्क्वायर रूट ऑफ 25 और 9 34 38, कैलकुलेशन है। तो ये आया मतलब प्रोजेक्शन आई, सही बात है, ये आई प्रोजेक्शन, ठीक है ना। किसकी आई, बात तो ये भी है ना, पी से क्यू, पी से क्यू, लेकिन किस पर आई, सिर्फ एक लाइन पर, या फिर एक एक्सिस भी कह सकते हो। वन डायमेंशन में तो एक ही एक्सिस होती है, ये बातें बेसिक है, पता होनी चाहिए। जब सिर्फ डायरेक्शन रेशो 6 दिया हो न्यूमेरिकल में, उस न्यूमेरिकल की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब ये तो था इस न्यूमेरिकल का पहला केस, ठीक है। अब सेकंड केस की बात कर लेते हैं कि किसी ने डायरेक्शन रेशो 3 डायमेंशन के हिसाब से मान लिए कि गिवन तो सिर्फ एक था डायरेक्शन रेशो और उसने मान लिए 3 डायमेंशन के, मतलब 2 जीरो लिख दी। क्या ये इस तरीके से 2 जीरो लिखते हैं, लिख सकते हैं, इस चीज के बारे में बात कर रहे हैं। तो मतलब केस 2 का सोल्यूशन, ठीक है ना, केस 2 इस न्यूमेरिकल का सोल्यूशन ही है, इसमें एक कंडीशन की बात करें उसको सोल्व करें, सेकंड केस कह सकते हो यहाँ पर, ठीक है। और सेकंड केस में लगेगा सेकंड फॉर्मूला, ये था पहला फॉर्मूला, सही बात है। अब सेकंड फॉर्मूला मतलब 3 डायरेक्शन रेशो दिए, अब तो मान लो कि 2 जीरो उसने खुद लिख लिए, किसी कोई भी सोल्व कर रहा है उसने कुछ इस तरीके से लिख लिया, तो सेकंड फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा। कौन सा प्रोजेक्शन निकालने का तरीका क्या था, ये वाला formula L into x minus x2 minus x1, ठीक है, plus m into y2 minus y1 plus n into z2 minus z1। तो सेम बात आप अप्लाई कर लो। एल क्या होता है, डायरेक्शन कोसाइन, इनटू में क्या लिखा है डायरेक्शन कोसाइन, सीधी सी बात है, इनटू में क्या लिखा है डायरेक्शन कोसाइन, लेकिन दिए क्या है डायरेक्शन रेशो, और वो भी मानने उसने किसी कोई न्यूमेरिकल सोल्व करा कुछ इस तरीके से लेट कर लिए, ठीक है ना। तो एल क्या हो जाएगा, एल निकालने का तरीका ये रहा, डायरेक्शन कोसाइन निकालना है डायरेक्शन रेशो से, तो 6 का क्या हो जाएगा, अभी निकाला था क्या होगा 6 नीचे मैग्नीट्यूड। तो यहाँ पर पता है क्या होगा, जो नीचे मैग्नीट्यूड अब तक ये था, इस केस में 6 0 0 का मैग्नीट्यूड पता है क्या होगा, प्लस में एक टर्म और, सही बात है, 6 माइनस 0 का होल स्क्वायर, इतनी बात सही है, प्लस में ये 0, लेकिन दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट ओरिजिन है, लेकिन अब की बारी इस केस में 3 डायमेंशन का ओरिजिन ये हो जाएगा, सही बात है ना। डायरेक्शन रेशो जब 6 0 0 मान लिए तो उस केस में ओरिजिन भी चेंज होता है, ये बातें हमें पता होनी चाहिए। ये 3 डायमेंशन का पॉइंट है, 3 डायमेंशन का पॉइंट है, इस वजह से ओरिजिन भी 3 डायमेंशन का होगा, ठीक है। तो बस क्या करना, वाई वालों में से वाई वाले माइनस कर दो, तो इसी यहीं पर 0 माइनस 0 का होल स्क्वायर लिख सकते हो, प्लस का साइन, फिर जेड वाले माइनस कर दो, 0 माइनस 0 का होल स्क्वायर हो जाएगा, और ये सारी टर्म है स्क्वायर रूट के अंदर। यहाँ पर चलो कैलकुलेशन मतलब इतना ही आंसर आएगा जो अब तक आया था, सही बात है ना। यहाँ पर तो सोल्व कर लो इस चीज को, 0 माइनस 0 का होल स्क्वायर, 0 पावर कुछ लिखो 0 होता है, ठीक है ना, कुछ इस तरीके से। तो मतलब स्क्वायर रूट के अंदर 6 का होल स्क्वायर, मतलब सिर्फ कितना आएगा 6 का होल स्क्वायर, ठीक है ना, लेकिन उसका स्क्वायर मतलब सिर्फ 6 आएगा मैग्नीट्यूड, तो मैग्नीट्यूड सिर्फ 6 आएगा। लेकिन यहाँ पर डायरेक्शन कोसाइन 3 निकलेंगे, क्यों 3 निकलेंगे, 3 डायरेक्शन रेशो है इस वजह से। तो डायरेक्शन कोसाइन एल की वैल्यू क्या हो जाएगी, अगर डायरेक्ट लिखे तो ऊपर डायरेक्शन रेशो, नीचे मैग्नीट्यूड जो भी इसका आया है, ठीक है ना, और वो कितना आया था 6 ही आया है यहाँ पर। इनटू में x2 minus x1 करना है, तो यहाँ पर कोई दो पॉइंट है। अब यहाँ पर एक बात निकल के आएगी काम की कि किस में से माइनस करें, काम की चीज है। अब चाहे तो इसको x1 y1 यहाँ पर, या तो इसको x1, normally तो हम पहले पॉइंट को x1 y1 z1 मानते हैं, दूसरे को x2 y2 z2, तो यहाँ पर पैटर्न सेम रहना चाहिए, ये बात है काम की। यहाँ पर पैटर्न सेम रहेगा कि x2 minus x1। अब इसका रिजल्ट तो नेगेटिव भी आ सकता है, पॉजिटिव भी आ सकता है, वो डिपेंड करेगा x1 और x2 की वैल्यू। और यही बात थी, हमने शुरू में इस न्यूमेरिकल को सोल्व करने के लिए दो बातें कही थी कि दो पॉइंट पढ़ने हैं, पहला तो न्यूमेरिकल से रिलेटेड, लेकिन दूसरा यहाँ पर है वो, सही बात है ना। लेकिन चलो अब तो पैटर्न से मानो कि सोल्व करो, सीधी सी बात है, ठीक है ना, डायरेक्ट सोल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो x2 minus x1, चलो ये पॉइंट मान लीजिए, ये x2 ये x1, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इंटू में 2, ठीक है ना, माइनस माइनस 1 तो प्लस 1 हो जाएगा, ठीक है। फिर प्लस m, m की वैल्यू क्या आई है, दूसरा डायरेक्शन कोसाइन, दूसरा डायरेक्शन कोसाइन तो 0 समथिंग तो 0 इंटू समथिंग, यहाँ पर भी 0 इंटू समथिंग 0, सारे इन दो टर्मों का रिजल्ट 0। तो इसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर सोल्व कर लो, 2 + 1 3, इसका रिजल्ट है सिर्फ 3, यहाँ पर तो ये तो कैंसिल, इसका रिजल्ट है सिर्फ 3, मतलब एक तो प्रोजेक्शन ये आई, सही बात है, एक प्रोजेक्शन ये आई। अब ये पता होनी चाहिए आई कहां से, ये तो थी जब सिर्फ एक लाइन हो इसका तो, लेकिन एक लाइन के साथ साथ, एक लाइन के साथ साथ वन डायमेंशन की लाइन हो, ये बात हमें मतलब एक रेफरेंस इस तरीके से कह दो डायरेक्ट, एक रेफरेंस हो जब आया इतनी आई हमारी प्रोजेक्शन, सही बात है फॉर्मूले से। और ये आई है कब, जब तीन रेफरेंस थे, जब तीन रेफरेंस थे, कौन कौन से, थ्री डायमेंशन के तीन रेफरेंस, कौन सी, एक्स वाई जेड जो कोऑर्डिनेट एक्सिस होती है, बार बार हमने कंसेप्ट में सीखी थी ये बातें, ठीक है ना। अब सीधी सी बात है, इन दो मतलब एक न्यूमेरिकल के दो तरीके से सोल्व किया, ठीक है, लेकिन दो तरीके नहीं थे ये दो मेथड नहीं है, ये दूसरा केस हमने सोचा था, सही बात है ना, कि कोई ऐसा हो सकता है कि मान लो कि दो जीरो बढ़ा दी, लेकिन उस जीरो बढ़ाने से हुआ क्या कि दोनों के आंसर अलग आए। स्क्वायर रूट 38 होगा कितना, जैसे 6 का स्क्वायर होता है 36, ठीक है ना, तो स्क्वायर रूट 36 होता है 6, मतलब 6 पॉइंट समथिंग रिजल्ट आएगा। अगर इसके रिजल्ट की बात करो 6 पॉइंट समथिंग वैल्यू आएगी, और यहाँ पर आई 3, मतलब दो रिजल्ट अलग अलग है, सही बात है। अब ये तो था मतलब न्यूमेरिकल के मतलब मैथ्स के हिसाब से, मतलब कैलकुलेशन के हिसाब से, ठीक है ना, इसको सोल्व करने के तरीके मतलब फॉर्मूला अप्लाई किया और इस तरीके से। लेकिन अब तक हमने ये समझा नहीं है अब तक कि मतलब कंसेप्ट के हिसाब से, वो हम नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। और साथ के साथ यहाँ पर जो सेकंड बात थी जो इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है ना, उसके बारे में बात करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए thank you.